आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका स्वागत करती हूँ दूरदर्शन यादगिरी के इस हिंदी प्रोग्राम Chameli की एक नई प्रस्तुति में। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एक बहुत ही मल्टी फैसेटेड पर्सनालिटी। आप एक टीचर हैं, एक लेखक हैं, गज़ल लिखते हैं, नज़में लिखते हैं, नाटक लिखते हैं, एक बहुत ही फेमस यूट्यूब पे शॉर्ट फिल्म के डायरेक्टर और लेखक हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं, ये बात करने वाले हैं हिंदी उर्दू भाषा में जो इन्होंने लिखा है, कविताएं लिखी हैं, गज़ल लिखे हैं, नज़्म लिखे हैं, कई सारे पुरस्कारों से ये नवाजे गए हैं, तीन किताबों के लेखक हैं। एक इंटरेस्टिंग चीज़ इनके बारे में ये भी है कि आज मैं जिस कुर्सी पर बैठी हूँ वो पहले इस कुर्सी पे बैठा करते थे। दूरदर्शन के कई हिंदी प्रोग्राम्स के ये होस्ट रह चुके हैं, कई सारी पर्सनालिटीज़ का ये इंटरव्यू ले चुके हैं, लेकिन आज उनकी उपलब्धियों को देखकर दूरदर्शन ने उनके इस टैलेंट को रिकॉग्नाइज़ किया और आज बतौर एक्सपर्ट, एज अ गेस्ट, आज उन्हें दूरदर्शन की इस हिंदी प्रोग्राम Chameli में उन्हें बतौर एक्सपर्ट इनवाइट किया है। I am delighted, I am very proud to present and welcome Dr. Raoofuddn Shaker ji. आपका बहुत बहुत अ, शुक्रिया, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के स्टूडियो में।
धन्यवाद पूनम जी।
आपके लिए कोई नई जगह नहीं है, ये आपकी ही टेरिटरी है।
जी मैम।
अ, मेरा पहला प्रश्न आपसे ये है कि इस कुर्सी से उस कुर्सी तक का आपका ये जो सफ़र रहा है, आपकी ये जो जर्नी रही है, आपका जो एक्सपीरियंस रहा है, आपका तजुर्बा जो रहा है, हमारी ऑडियंस से शेयर करिए।
जी। जी मैम। धन्यवाद पूनम जी। आ, सबसे पहले तो मैं दूरदर्शन का आभारी हूँ जो उन्होंने मुझे समय दिया, और मैं आपका भी जो है शुक्रगुज़ार हूँ जो आपने कुछ बातें मेरे बारे में बताई। हालांकि वो किस हद तक सही है ये तो खैर हमारे श्रोता ही तय करेंगे। आ, ये प्रश्न बड़ा अच्छा है आपका कि जो है उस कुर्सी से इस कुर्सी तक की जो यात्रा है, जो सफ़र है, आ, तो मैं कहूँगा मुझे एक बात याद आ रही है कि एक साहब कहा करते थे कि जब लड़के बहुत शरारत करते हैं तो वो महसूस नहीं कर पाते या अनुभव नहीं कर पाते कि उनके जो बड़े होते हैं, विशेष रूप से उनके माता-पिता, वो क्या चीज़ सहन करके, कितना प्रेम करके, कितना उनके भविष्य के बारे में चिंता करके उनको डांटते डपटते हैं, रास्ता बताते हैं।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने कहा करते थे कि देखो बाबा, जब आदमी खुद जो है पिता बन जाता तो उसको इस बात का अनुभव हो जाता कि वो आ, क्या चाहता है।
जी।
तो मैं आज ऐसा ही महसूस कर रहा हूँ कि <laughs> मैं उस कुर्सी पे बैठ के बड़े बेबाक और जो है बड़े दिल खोल के जो है प्रश्न किया करता था, और आज इस कुर्सी पे हूँ तो कुछ सहमा सहमा सा भी हूँ, इसलिए कि जो है आ, कहीं ऐसी कोई बात जो मुझसे पूछ ली जाए जो मैं मतलब ना हूँ या ना कह पाऊँ तो वो कैसा रहेगी।
जी। जी।
तो ये बड़ी सी जो है असमंजस सी स्थिति है ये, आ, लेकिन मैं न्याय पूरा करूँगा।
जी।
और आपने सच कहा है कि जो है ये लिखने पढ़ने का काम, पठन पाठन का काम कई वर्षों से होता आ रहा है, लेकिन शायद ये जो मसर्रत है, ये जो खुशी है, उसको व्यक्त करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन हमारी बातचीत के दौरान शायद बहुत सारी बातें निकल के आएंगी, तो उम्मीद है कि जो है आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा।
जी। जी। ज़रूर ज़रूर। आप जिस तरह से बोल रहे हैं कि आप सहमे से हैं क्योंकि आप आज उस कुर्सी पर बैठे एज एन एक्सपर्ट, आप मेरे मन की वेदना को सोचिए, आपके इतने एक्सपीरियंस के सामने आज मैं आपसे प्रश्न पूछ रही हूँ, मैं भी शायद उतनी ही सहमी और डरी हुई हूँ कि एक एक्सपर्ट से आज जिन्हें जिन्हें इस कुर्सी पर बैठने का भी तजुर्बा है, उस कुर्सी पर बैठने का भी तजुर्बा है।
जी मैम। जी जी जी। जी हाँ। जी जी।
सो I think हम दोनों ही एक दूसरे को आज सपोर्ट करके इस प्रोग्राम में चले।
जी। अवश्य, बिल्कुल मैम।
uh, मेरा आपसे ये प्रश्न ये भी है कि आपकी जो, चलिए ये कुर्सी तो आपका रीसेंट सफ़र है, बट आपने लिखने की, पढ़ने की ये शुरुआत कैसे की? ऑडियंस को मैं ये भी बता दूं कि लिखने लिखने का शौक़ तो इन्हें है ही, बट हिंदी के ये हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, सुल्तान उलूम कॉलेज के बतौर हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, बच्चों को पढ़ाते हैं और अपने इस पैशन को, भाषा को लेकर जो इनका प्रेम है हिंदी और उर्दू के प्रति, दोनों भाषाओं के प्रति, वो स्टूडेंट्स तक ले जाने की कई सालों से ये एक सार्थक कोशिश कर रहे हैं। तो आपकी ये जो जर्नी है लिखने की, पढ़ाने की, भाषा के प्रति जो प्यार है आपका, इसकी शुरुआत कैसे हुई?
जी मैम। जी जी। आ, ये मैं अगर अपने माजी में झांकूंगा, अपने अतीत में देखूंगा मैम, तो मैं पाऊंगा कि जो है ये शुरुआत हुई थी बहुत पहले, और इसमें प्रेरणा हमारे टीचर ही थे स्कूल के, जिन्होंने सबसे पहले मुझसे निबंध लिखवाया था।
जी। अच्छा।
और वो निबंध लिखने के बाद हमको थोड़ा सा एक्साइटमेंट आया और हमको लगा कि जो है अरे भाई हम कुछ लिख सकते हैं, तो हम जो है वहाँ से लिखना शुरू करें।
जी।
फिर कुछ तुकबंदी किए हम कि जो है ये राइमिंग वर्ड्स जमा करते रहे और हम बोले कि जो है कविता है ये, लेकिन धीरे धीरे जो है उसमें फिर निखार आता गया और जो है उसके बाद कहानी की तरफ हम जो है प्रेरित हुए, माइल हुए और कहानी लिखना शुरू करे।
अच्छा। अच्छा। जी।
और फिर जो है आपने भाषा का जो ज़िक्र किया है, मैं समझता हूँ दोनों भाषाएं एक ही है।
जी।
ये जो है मतलब आपस में इतनी जुड़ी हुई है, लोग क्यों इसको अलग करते हैं पता नहीं मुझे, लेकिन मैं तो ऐसा करता हूँ कि एक जो है मेरी मदर टंग है, अम्मी की भाषा, और दूसरी जो है मेरी रोटी की भाषा है, मैंने ब्रेड एंड बटर, जिससे मैं जो है वर्षों से जो है अपना पालन पोषण करता रहा हूँ।
जी। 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 अच्छा। <laughs> जी। जी।
तो दोनों भाषाओं का समान रूप से जो है मेरे पास सम्मान है और दोनों भाषाएं बिल्कुल अलग है भी नहीं कि दोनों जो है जुड़वा है ये और जो है दोनों मिलकर ही जो है काम करती हैं।
जी। अच्छा।
एक ने मुझको जन्म दिया है, एक ने मुझको पाला, एक मेरी माँ जैसी है, एक है मेरी खाला। तो दोनों जो है आपस में जुड़ी हुई बहनें हैं और दोनों का इनकार नहीं किया जा सकता।
<laughs> वेरी नाइस। जी।
लोग धर्म के आधार पे अलग-अलग करते हैं, मुझे लगता है कि ये गलत है।
बिल्कुल।
तो जो है आप अगर पाएंगे तो लिपि अलग-अलग है, स्क्रिप्ट अलग-अलग है, लेकिन महसूस जो बात की जा रही है और हम जो फील करते हैं वो मुझे लगता है कि सेम है।
जी। मुझे एक बात बताइए, जैसे आप अभी बता रहे थे कि अ, हिंदी भाषा और उर्दू भाषा दोनों अ, समान है, दोनों जुड़वा है। दो-दो भाषाओं को जो आपने पढ़कर माहिरी हासिल की है, दो नाव में एक साथ जैसे बोलते हैं कि आप सवार होकर चल रहे हैं।
जी।
अ, क्या आप दोनों भाषा के साथ उतना ही न्याय कर पाते हैं जितना हम नॉर्मली एक भाषा में पूरी तरह से जब डूब जाते हैं, उसमें हम एक्सपर्ट हो जाते हैं? आप तो दोनों ही भाषाओं को उतने ही प्रेम से, उतने ही और मैंने कहीं आपके एक आर्टिकल में पढ़ा है, जैसे आप बोल रहे थे कि उर्दू आपकी मातृभाषा है, आपकी अ, माँ की भाषा है, बट आप अपने पिताजी से इतने इंस्पायर हुए थे कि आपने बोला कि उर्दू मेरी मदर टंग नहीं, मेरी फादर टंग है।
मदर टंग जी, जी। फादर टंग है। जी, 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 जी।
<laughs> बट जी।
जी, मैं वही बता रहा था कि जो है जैसा मैंने लिखा भी है कि जो है जुड़वा है ये जुदा नहीं, दोनों बहनें एक, जुड़वा है ये जुदा नहीं, दोनों बहनें एक, उर्दू माँ है हिंदी मासी, इनका रिश्ता नेक।
जी। जी।
तो ये माँ और मासी का रिश्ता है।
अरे वाह!
तो हुआ है मैडम कि मेरा केजी से लेके पीजी तक की जो मेरी खुद की पढ़ाई रही है वो पूरी तरह से हिंदी में रही है।
जी। अच्छा।
और हिंदी को मैं बहुत मानता भी हूँ कि हिंदी जो है हमारी राजभाषा है और मैं कहता हूँ कि भाषा नहीं बल्कि स्वाभिमान है, कि हिंदी जो है हमारा स्वाभिमान है।
जी। जी। बिल्कुल।
लेकिन उर्दू क्योंकि मेरी मदर टंग थी और घर पे जो है पठन पाठन का जो है मौका था और ऐसा माहौल था और मेरे फादर बहुत एक्सपर्ट थे और उन्होंने गज़ेटेड पोस्ट पे थे, तो उनकी तरफ से और फिर हम शेर व शायरी की तरफ जो है माइल हुए।
जी। जी। जी।
गालिब को हमने बहुत सुना और पढ़ा और हम और भी जो साहिर लुधियानवी थे और जो है बहुत सारे राइटर्स थे, इस्मत चुग़ताई थे राइटिंग में, और हम जो है गुलजार साहब की राइटिंग से, निदा फ़ाज़ली की राइटिंग से मैं बहुत प्रभावित हुआ।
जी। जी। जी।
तो क्योंकि ये लोग उर्दू में लिखा करते थे, हालांकि निदा फ़ाज़ली की परंपरा तो दोनों भाषाओं की है, तो लिखा करते थे।
अच्छा।
तो हम जो है शौक़ के तौर पर उधर पढ़ने के लिए गए।
जी।
तो मेरे पिता ने मेरी बहुत सहायता की इस संदर्भ में और उन्होंने मुझे सिखाया।
अच्छा।
Actually he is my teacher.
जी।
तो उन्होंने मुझे एक डिक्शनरी होती है फ़ेरोज़ुल लुग़ात उर्दू की, वो डिक्शनरी मुझे एज़ ए गिफ्ट भी दी और मुझे सिखाया और एक तरह से वो तालीम मेरी घर पर हुई और ये तालीम मेरी स्कूल और कॉलेजेस में हुई।
अच्छा। अरे वाह! जी। जी।
और आप विश्वास नहीं करेंगे कि जब हम कॉलेज में गए, डिग्री में गए, पीजी में गए, तो ऐसे हमारे प्रोफेसर्स थे जिनसे हमारी मुलाकात कवि सम्मेलनों में होती थी शाम में और दिन में वो हमको पढ़ाते थे यूनिवर्सिटी में।
जी, जी, जी।
तो ऐसा हमारा साथ रहा उनके साथ।
<laughs> जी।
तो मैं देखा कि जो है अरे मैं किसी एक भाषा को लेकर नहीं चल सकता।
जी।
मुझे तो हालाँकि इसमें एतराज़ात भी हुए। मैं जब एआईआर वगैरह में पेश करता था दोनों प्रोग्राम्स तो जो है और मैं समान रूप से प्रकाशित होता रहा हूँ।
अच्छा। जी। अच्छा।
हिंदी के जो हमारे शहर के जो प्रसिद्ध पत्रिकाएँ और अखबार हैं और मुझे मेरी हिंदी कहानी को पुरस्कार भी मिला है।
जी। जी।
और उर्दू के जो हमारे मशहूर अखबारात हैं स्पेशली हैदराबाद के, उसमें मैं लगातार जो है छपता रहा हूँ, रिकॉग्नाइज़ हुआ है और ये लोग मुझे अपना समझते हैं और वो लोग भी मुझे अपना समझते हैं।
अच्छा। अरे वाह!
तो क्या परवाह है कि जो है दोनों से एक अपना रिश्ता बना के हम उस परंपरा का निर्वाह करें।
<laughs> बिल्कुल। बिल्कुल।
और आपने कविता से भी एक बात मुझसे पूछी थी कि लिखने का जो है क्या सिलसिला है।
जी।
तो मैडम इस बारे में मेरा कहना है कि आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप काव्य है।
जी।
आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप काव्य है। मानव होना भाग्य है, कवि होना सौभाग्य है।
ओफ़! टू गुड।
तो ये बड़ी सौभाग्य की बात है, ये बड़ी जो है और फिर जो है आदमी जो है जब तक तख्लीक़कार ना हो, अदीब ना हो, शायर ना हो, तो जो है वो शायद मुकम्मल नहीं है।
जी। जी।
आदमी से इंसान बनने की प्रक्रिया मैं ऐसा समझता हूँ। इसीलिए कहता हूँ कि जो है कविता लिखना सरल नहीं है, पूछो इन फ़नकारों से।
जी।
कविता लिखना सरल नहीं है, पूछो इन फ़नकारों से, ये सब लोहा काट रहे हैं कागज़ की तलवारों से।
वॉव!
तो ये लोग जो है बड़ा ही समाज के निर्माण का काम, व्यक्तित्व के निर्माण का काम करते हैं।
जी।
तो हमारे अंदर जो है वो जो है एक हर एक के अंदर एक शायर और एक कवि, एक लेखक होता है।
जी।
एक्सप्रेस अगर कर दिए, व्यक्त अगर कर दिए तो आप लेखक के रूप में, कवि के रूप में जाने जाते हैं।
जी।
अगर आप एक्सप्रेस नहीं करें तो आप श्रोता के रूप में पहचाने जाते हैं।
ये आपसे बात करते समय आप पहले भी बता रहे थे कि अ, भाषा का अगेन सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि आप किस तरह से अपने आप को व्यक्त कर पाएँ, किस तरह से आप अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएँ।
जी। जी।
सबसे ज़्यादा जैसे कि धनवान आपके हिसाब से वही है जो अपने विचारों को व्यक्त कर सके।
जी। जी।
इसमें जो आपने शब्दों का ये जो मायाजाल बनाया है कि कवि होना सौभाग्य है, it's beautiful.
Ji.
पोएट की as a moral responsibility, as a social responsibility, आपको क्या लगता है कि आपकी पोजीशन सोसाइटी में uh, कितनी इम्पोर्टेंट है एज अ पोएट?
जी, बड़ी अच्छी बात आपने पूछी पूनम जी। ये एक्चुअली क्या है, हम अलग-अलग तरह के लिखने वाले होते हैं समाज में।
जी।
तो मैं जैसा ख़ुद को जहाँ पाता हूँ, मैं समझता हूँ हमारी जो क्रिएटिविटी है, हमारा जो सृजन है, हमारी जो तख्लीक है, वो अपनी ज़ात के दिखावे का वसीला होना चाहिए कि आपका जो आपका जो अंदर है वो आपका बाहर निकल के आए। और मैं as a poet, as a writer, और आपने मेरी फ़िल्म भी यूट्यूब की ज़िक्र की, उसका भी जो कंटेंट है, मैं समझता हूँ मैं कोई सोशल स्लोगन बनाना नहीं चाहता अपने क्रिएटिविटी को, लेकिन मैं सिर्फ वो आपके अंदर की जो पीड़ा है, जो वेदना है, जो कर्ब है, वो व्यक्त करना चाहता हूँ और उस पीड़ा से कनेक्ट होना चाहता हूँ समाज में जो कुछ है, जो हो रहा है।
ओके। जी।
क्योंकि एक एक राइटर और एक लेखक अछूता नहीं हो सकता, उन्हें समाज से कट के नहीं जी सकता, क्योंकि जो हो रहा है, जो घट रहा है, उसका उन्हें हिस्सा है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जो अनुभव करता है, जो फील करता है, वो व्यक्त करता है।
बिल्कुल।
लेकिन अपने क्रिएशंस को स्लोगन बना के जो घट रहा है उसको प्रस्तुत कर देना या उसका समाधान व्यक्त कर देना, मैं व्यक्तिगत रूप से नहीं मानता कि ये ये होना चाहिए।
जी। जी।
मतलब मैं बता देता हूँ कि भाई ये अपनी पीड़ा है, हम इस पीड़ा में से कैसे निकलेंगे और कैसा हम जो है सकारात्मक सोच लेके आगे बढ़ेंगे।
जी।
और ये व्यक्ति से व्यक्ति के लिए भिन्न होता है कि जो है आपका व्यक्तित्व, आपका परिवेश, आपका जो बैकग्राउंड है वो सामने रहेगा, आपकी जो है जो स्थिति है, सामाजिक स्थिति, आर्थिक स्थिति सब मायने रखेगी और मेरी स्थिति भिन्न होगी।
बिल्कुल। जी।
तो हम व्यक्तिगत रूप से कैसा इस चीज़ को जो है फील करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ये निर्भर करता है। तो मैं ऐसा मानता हूँ।
इसी बात पे हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन चल रहा है Dr. Raoofuddn Shaker जी के साथ। आप सबका स्वागत है Chameli के इस हिंदी प्रोग्राम की प्रस्तुति में। ये कह सकते हैं कि जो शायर है या जो पोएट है या जो कवि है वो सोसाइटी के इन इश्यूज़ पे मरहम का काम करते हैं, दवाई का काम करते हैं।
जी।
मतलब कड़वी चीज़ को आ, बहुत ही खूबसूरत तरीके से उसे प्रेजेंट करना, उस पर एक शुगर कोटिंग करके उसको प्रेजेंट करना, ये आपकी जो कविताएं हैं, आपकी जो गज़लें हैं, आपकी जो नज़्म है, वो सोसाइटी पे मरहम की तरह काम करती है, दवाई की तरह काम करती है।
जी, यूँ भी कहा जा सकता है कि जो है हम अपने दर्द की शिद्दत को कम नहीं करते, हम अपने दर्द की शिद्दत को कम नहीं करते, ज़रा सी बात पे आँखों को नम नहीं करते।
वाह।
बने बनाए रस्तों पे चलते नहीं हम, तमाम लोग जो करते हैं वो हम नहीं करते।
जी।
तो हम जो है कुछ भिन्न करने की कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन हमारा उद्देश्य और लक्ष्य वही है कि जो है समाज में परिवर्तन आए, व्यक्ति में परिवर्तन आए और समाज जो है जीने के योग्य हो जाए।
वाओ! जी। जी।
अल्टीमेटली क्योंकि ये जगह, धरती इंसानों के बसने की है, इंसानों के रहने की है, तो हम कैसे इसको स्वर्ग बना सकते हैं, कैसे जो है हमारा जो है एक यहाँ पर होना सार्थक करते हैं और निकल पाते हैं, वही एक लेखक और कवि का उद्देश्य होता है मेरी नज़र में।
बहुत ही डिफ़िकल्ट चीज़ आपने इतने साधारण और अ, सिंपल शब्दों में कह दी है कि अपने आप को व्यक्त करना अ, एक कवि अप की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अपनी थॉट्स को, अपने विचारों को जो भाषा में व्यक्त कर पाता है वही सबसे धनी है। ये बहुत मुश्किल बात है जो आपने इतने सरल शब्दों में अ, कह दी है। आप ये भी अब बता रहे थे कि आपके जो पिताजी हैं वो आपके गुरु रहे हैं, आ, आप गुलजार साहब से भी बहुत इंस्पायर हुए हैं। तो अ, कभी आपके इस इंस्पिरेशन से, कभी आपके इस गुरु से, कभी आपके इस आइडल से आपको मिलने का, रूबरू होने का मौका मिला? और अगर मिला तो वो एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा? अ, कैसा आपका उनसे वो अ, मिलना कैसा रहा?
जी जी मैम। जी, इसको मैं थोड़ा सा और पीछे लेकर चलूँगा कि ये ऐसा था मैडम माहौल के जो है ये कहानी लिखने के लिए भी ये बड़ा योगदान इसमें रहा है कि हम लोग जो है, मैं, मेरे माता पिता और मेरा भाई, हम लोग फ़िल्में बहुत देखा करते थे और जो है बहुत फ़िल्में देखा करते थे, सेवेंटीज़ एटीज़ की बात है।
जी। अच्छा, हाँ। <laughs> अच्छा।
आप मुझे मेरे कॉलेज में, कॉलेज में था इससे पहले भी, तो वहाँ पे लड़कियाँ थी कुछ, वो बोला करती थी सर आप तो एक चलता फिरता रेडियो स्टेशन है और आप जो है फ़िल्म, इंडियन फ़िल्म जो हिंदी फ़िल्म है उसका इंसाइक्लोपीडिया है, क्योंकि हम जो है उसकी पूरी बाल की खाल निकालते थे, कहानी किसकी है, संवाद किसके है, पटकथा किसकी है, गाने किसने लिखे हैं और जो है संगीत किसका है, गाया किसने है।
अच्छा। <laughs> साइक्लोपीडिया, ओके। अच्छा। अच्छा। जी।
और आज भी आप विश्वास नहीं करेंगे पूनम जी के जब लोग किसी गाने को लेकर, किसी फिल्म को लेकर जो है किसी शर्त लगा लेते हैं एक दूसरे से, तो मुझे कॉल करते हैं कि रऊफ़ साहब ये गाना कौन सा गीतकार का लिखा हुआ है और इसे किसने गाया है।
अच्छा। <laughs> वाह!
और ये मोस्टली सेवेंटीज़ एटीज़ नाइन्टीज़ तक की बात कर रहा हूँ मैं, प्रेजेंट की नहीं।
ओके।
तो कहानियों से हम जो है बहुत प्रभावित हुए।
जी।
तो हम फ़िल्में जब बहुत देखते थे तो फ़िल्मों में होती है कहानी, और उस ज़माने में तो बहुत अच्छी कहानी होती थी।
जी।
तो वो कहानी कहीं ना कहीं जो है एक अपनी फैंटेसी वर्ल्ड को क्रिएट कर गई और हमको लगा कि भाई ऐसी कहानी तो हम भी कह सकते हैं कि मिले बिछड़े ऐसा हुआ और जो है वो अमीर हुआ, गरीब हुआ, मारधाड़ हुई और फिर उन्हें जो है ऐसा किया वैसा किया, एक नायक है, एक नायिका है, एक खलनायक है।
जी। अच्छा।
तो वो कहीं जो है एक जहन के किसी गोशे में चलता रहा और फिर जो है हम उसी से प्रेरित होकर कहानियाँ लिखना शुरू करें और सृजन की तरफ आ गए हम।
जी। ओके।
और जब हम मतलब थोड़ा सा इमेच्योर हमारा जहन था तो हम जो मारधाड़ वाली चीज़ें हैं और जो सताई चीज़ें हैं वो चीज़ों पे ज़्यादा फोकस किए।
जी।
लेकिन जब थोड़ी परिपक्वता आई, थोड़ी मैच्योरिटी आई, तो लगा कि भाई ये जो साहिर साहब जो कहते हैं जादूगर, कि जो है जो बात अपनी कहती है, मिलती है ज़िंदगी में मोहब्बत कभी-कभी, और जो है कहाँ है ये दुनिया वाले जो है, या फिर मजरूह साहब जो कहते हैं, शैलेंद्र जो कहते हैं, हज़रत जयपुरी जो कहते हैं, ये सबसे होते हुए जब हम गुलजार पे जाके रुके तो हम देखे कि जो है हमने देखी है उन आँखों की महकती खुशबू, हाथ से छू के इसे रिश्तों का इल्ज़ाम न दो, सिर्फ एहसास है ये रूह से महसूस करो, प्यार को प्यार ही रहने दो, कोई नाम न दो।
जी। वाह! ब्यूटीफुल।
तो हमने लगा, हमें लगा कि भाई ये शख्स तो कुछ अलग बात कह रहा है और इसकी बातों में कोई बात है। तो हम गहराई और गहराई में चलते चले गए और हमें लगा कि जो है ये आदमी कितना सफल है कितना असफल है वो महत्वपूर्ण नहीं है। और मैं व्यक्तिगत रूप से पूनम जी आपको ये बताऊं कि मैं मानता भी हूँ कि आप अच्छे हैं बुरे हैं ये मायने नहीं रखता, ये मायने रखता है कि आप कितने डिफरेंट हैं।
अच्छा।
क्योंकि रावण का भी सम्मान है।
<laughs>
सुनिए आप, रावण हालांकि माना जाता है कि जो है उन्हें बहुत बड़ा था, लेकिन उसका भी सम्मान है।
जी।
तो जो खलनायक होता है उसका भी अपना योगदान होता है।
बिल्कुल।
खलनायक ना हो, विलन ना हो तो हीरो की कोई महत्व नहीं है। तो आपकी कहानी में जब तक नेगेटिव कर हाँ नज़रिया होना चाहिए।
देखने का नज़रिया होना चाहिए।
और एक ही आदमी के अंदर राम और रावण होते हैं, एक ही आदमी के अंदर जो है अच्छे और बुरे का वास होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इसीलिए हम सोचे कि जो है ये आदमी कितना डिफरेंट है, जो कहता है जो है जो एक बार वक्त से लम्हा गिरा कहीं, वहाँ दास्ता मिली लम्हा कहीं नहीं।
वाह!
तो हम बोले कि जो है इसके बारे में हम और मालूम करेंगे। तो मैं बहुत स्टडी किया, उनकी किताबें पढ़ा, उनकी फ़िल्में देखा, और इवन मेरा पीएचडी का थीसिस भी मैं तो करना चाह रहा था, लेकिन मैं फिर बाद में लिटरेचर की फील्ड मैंने हिंदी उर्दू गज़ल के तुलनात्मक अध्ययन पे जो है अपना पीएचडी किया।
अच्छा। अच्छा। ओके।
उस्मानिया यूनिवर्सिटी से मैंने किया था।
जी।
प्रोफेसर दुर्गेश नंदिनी मैडम मेरी गाइड रही हैं।
अच्छा।
आ, बहुत ही सुलझी हुई महिला के अंतर्गत मेरा पीएचडी हुआ, मैं आभारी हूँ उनका भी। तो जो है फिर हम जो है गुलजार की स्टडी किए, गुलजार साहब की बहुत, और ऐसा अवसर आया फिर कि हैदराबाद में चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल हुआ और दस दिन मेरा सौभाग्य रहा कि मैं उनके साथ रहा बिल्कुल।
ओके। अच्छा।
और उस ज़माने में माचिस फिल्म बन रही थी, और तो मैंने अपनी इच्छा भी व्यक्त की, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल आप आइए, हमारे उस्ताद ने हमको जो है कभी हाथ पकड़ के सिखाया नहीं, आप बिल्कुल सीख सकते हैं।
जी, जी। जी।
फिर मैं कुछ अरसे तक बॉम्बे में भी रहा और मैंने बहुत से लोगों से मुलाकात की।
अच्छा।
वो एक इच्छा थी दबी दबी सी समझिए।
जी।
उसके बाद फिर कुछ ऐसे हालात हुए कि मुझे फिर अपना शहर बुला लिया मुझे, आकर्षित किया और यहाँ पर आया। फिर रोज़गार वगैरह का आ, सिलसिला रहा और फिर उसके बाद विवाह वगैरह भी कुछ हुआ मेरा, तो ज़िम्मेदारियाँ बढ़ी, तो हम बिल्कुल हैदराबाद शहर के हो गए, लेकिन सृजन और क्रिएशन का काम आज भी उसी शिद्दत से जारी है।
जी। जी। बिल्कुल। जी। जी, तो ये जो फ़िल्मों का आपके प्रति जो प्रेम रहा है, जो आपके परिवार का अ, ये जो आ, आप फ़िल्में साथ में देखते थे, तो उस उस एज में अ, पर्दे पर रहना, फ़िल्मों से किसी भी तरह से जुड़े रहना, अ, मतलब ड्रीम जो बोलते हैं सबका होता है।
जी हाँ।
और आप मुंबई भी गए, आप गुलजार साहब से भी आ, मिले, तो फ़िल्मों की आपकी ये जर्नी आगे क्यों नहीं बढ़ पाई, if I may ask? आप सृजन की तरफ आ गए, आपने तीन किताबें लिखी, एक शॉर्ट फिल्म भी लिखी आपने जो आज यूट्यूब पर काफ़ी फेमस है, समर्पण जिसका नाम है।
अमर जी जी।
I think उसका एक रिलीज़ वगैरह भी हुआ था यहाँ होटल में और काफ़ी प्रशंसा की गई है उस फिल्म की।
जी।
तो कहीं ना कहीं आपका जो झुकाव है वो फिल्मों की तरफ है ही, पूरी तरह से शायद आप उससे नहीं जुड़ पाए, बट कहीं ना कहीं आज भी आप किसी तरह से जुड़ना चाह रहे हैं उससे।
जी। जी जी।
तो इसके बारे में बताइए।
नहीं, काफ़ी आपने जो है जैसा कहते हैं दुखती रग पकड़ना
भी रखता <laughs>
तो आपने अच्छी बात कही कि वो एक मलाल वो एक तो था कि जो है और रहेगा भी, लेकिन फिर भी एक एहसास ये है कि जो है हम कहीं भी रह के जो है अपना वो जो सेटिस्फैक्शन है, वो जो तृष्णा है, उसको हम पूरा कर सकते हैं।
जी।
हो सकता है कि डायरेक्टली ना करें, लेकिन इनडायरेक्टली हम जो है अपने क्रिएटिविटी का काम करते हैं और फिल्में भी एक्चुअली एक क्रिएटिविटी का ही माध्यम है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
वहाँ भी आदमी बड़ा क्रिएटिव होता है, तो वो तो नहीं हो सका। और कभी-कभी और अक्सर मैं महफ़िलों में जो एक शेर भी पढ़ा करता हूँ इस तरह से कि जो है, हालांकि नकारात्मक बात नहीं है, कोई पेसिमिस्टिक चीज़ नहीं है कि हम तो ठहरे रहे झील के पानी की तरह, हम तो ठहरे रहे झील के पानी की तरह, दरिया होते तो बहुत दूर निकल सकते थे।
जी। जी।
ये उस पर्सपेक्टिव में है।
उफ़!
लेकिन यहाँ की जो उपलब्धियाँ हुई हैं, मैं समझता हूँ कि जो है, और मैं जैसा कि मैंने अभी यूट्यूब पे लिए फ़िल्म बनाई, आधे घंटे की मूवी है वो, हालांकि लोग जो है शॉर्ट फिल्म पाँच मिनट सात मिनट की बनाते हैं, हमने बड़े कैनवस पे शूट की, प्रोफेशनल कैमरा, प्रोफेशनल आर्टिस्टों को लेकर सारा हमने जो है जो बैक स्टेज होता है, जो बैक स्टेज पे काम करते हैं, पूरा प्रोफेशनलिज्म को यूज़ किया है और फिल्म की काफ़ी प्रशंसा हुई है टेक्निकली भी, क्योंकि हालांकि मैं मानता हूं कि तकनीकी महारत कभी किसी को बड़ा नहीं बना सकती।
अच्छा। जी। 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 ओके। Very nice. जी। जी।
कोई तकनीकी महारत, आप अगर बीएड करते हैं, एमएड करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप अच्छे टीचर हों।
जी। बिल्कुल।
आप जो है किसी इंस्टीट्यूट से जाके जो है फैशन डिज़ाइनिंग का डिप्लोमा ले लेने के बाद आप एक अच्छे फैशन के एक्सपर्ट बन जाएं, ज़रूरी नहीं है।
ज़रूरी नहीं है, बिल्कुल।
लेकिन वो जो अंदर की जो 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 लगन के लिए आप तत्परता होती है, वही आपको जो है महान बनाती है।
जी। बिल्कुल।
तो तकनीकी महारत बड़ा नहीं बना सकती, लेकिन वो प्यास तो रहेगी और मैं समझता हूँ वो प्यास आगे बढ़ने का स्रोत बनेगी, प्रेरणा देगी और उस प्यास को लेके हम सृजन का काम करते रहेंगे।
जी।
देखिए, आप दुआ करिए और भविष्य में हो सका तो हम एक फीचर फिल्म भी बना देंगे, अगर हमारे अवसर दे, अवसर ऐसा वक्त हाथ लगे, क्या पता कि जो है कौन सा अवसर कब आ जाए, ऐसी बात है।
अरे वाह! <laughs> बिल्कुल, बिल्कुल, इंशाअल्लाह।
जी।
आपका ये जो पैशन है, आपके अ, कविताओं के प्रति, आपके जो लेखन के प्रति आपका ये जो पैशन है, जैसे आपने बोला कि अ, अंदर का पैशन होना चाहिए, तो ये आपको बहुत आगे लेके जाएगा, ये हम दुआ करते हैं।
जी। जी, thank you ma'am.
अम, आपका ये जो अ, दुख है, आप इससे पहले भी आपने अ, बताया कि आप कौन से कौन से जॉनर्स में लिखते हैं। आपने ये भी बताया कि जो इंसान की वेदना होती है, दुख होता है, ये एक बहुत बड़ा इंस्पिरेशन है अ, लिखने के लिए, क्रिएशन के लिए। अ, हालांकि बहुत अलग-अलग तरह के कवि कवि होते हैं जो अलग-अलग जॉनर्स में लिखते हैं, चाहे वो श्रृंगार रस हो, चाहे वो प्रेम रस हो, चाहे वो you know romantic हो, कॉमेडी हो।
जी। जी जी।
आप किस पर लिखना पसंद करते हैं? आपके जीवन में मुझे लगता है कि आपकी बातें सुनकर थोड़ा सा एक ठहराव, एक दुख, कहीं ना कहीं ऊपरी सतह की बातें नहीं, आप काफ़ी डीप थॉट्स पे लिखते हैं।
जी मैम, आपने अपने प्रश्न में दो बातें कही हैं।
जी।
एक तो आपने दुख के बारे में बात कही है, तो यूँ है कि जो है मेरा ही एक शेर है और मेरा दोहा है कि तारुफ़ क्या दूँ अब अपनी ज़िंदगी का तुमको मैं।
जी। ओके।
परिचय, तारुफ़ क्या दूँ अब अपनी इस ज़िंदगी का तुमको मैं, छू के देखो बहुत गीला है हिस्सा इस आँख के नीचे।
उफ।
और एक मेरा दोहा है कि जो है अपने होने में रहा ना होने का आभास, अपने होने में रहा ना होने का आभास, तृष्णा विपदा वेदना सांसों का इतिहास।
वाओ।
अब आप ये बातें सुन के अंदाज़ा ये मत लगाइए कि ये कोई आ, मतलब नकारात्मक या पेसिमिस्टिक बात है बल्कि, क्योंकि इसी से शायर को उपचने की जो है शक्ति मिलती है और उन्हें जो है पॉजिटिव सोचता है, उन्हें जो ऑप्टिमिस्टिक हो जाता है, आशावादी हो जाता है।
जी। जी।
लेकिन चूँकि मैं ऐसा मानता हूँ कि जो खुशी होती है मैडम, ये फुलझड़ी की तरह होती है, जो जलती है, उजाला करती है और थोड़ी देर में बुझ जाती है, पल भर की खुशी देती है।
पल भर की खुशी देती है। जी।
लेकिन आप देखिएगा दूसरी तरफ गम जो होते हैं वो अगरबत्ती की तरह होते हैं, उसे आप सुलगा दीजिए और सारा माहौल मुअत्तर कर दीजिए, सारे वातावरण को सुगंधित कर दीजिए।
अच्छा। जी। जी। जी।
तो वो जो अगरबत्ती के महकने का और देर तक जलने का जो एहसास होता है, उसमें से जो है आदमी को जो है उपजने का अवसर मिलता है।
जी। जी।
तो हम इसीलिए जो है खुशी के बजाय, क्योंकि मेरा एक डायलॉग भी है कि जो है तख्लीक हमेशा रात में होती है, तो दिन के मुकाबले में रात का ज़्यादा महत्व है और ख़ुशी के मुकाबले में गम का ज़्यादा महत्व है, क्योंकि गम आपको संभलने, संवरने, सजने, निखरने और संतुलित होने का जो है मौका देता है कि आप जान जाते हैं कि आप क्या है बेसिकली, क्योंकि खुशी में जो है आप शायद एक्सेस हो जाएं या कुछ ऐसा कर दें जो ना करना चाहिए, तो ये बात है।
अच्छा। जी। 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 <laughs> जी।
और फिर आपने जो है मुझसे पूछा था कि जो है जॉनर की बात आपने की थी, तो मैं जैसा शुरू में बात हुई कि जी हिंदी उर्दू में लिखता हूँ और मैंने कहानियाँ लिखी हैं, मैंने जो है नाटक लिखे हैं, मैंने रेडियो के स्टेज के जो है प्लेज डायरेक्ट किए हैं, लिखे हैं, और अभी तो फिल्म की स्क्रिप्ट टाइटल सॉन्ग मेरा है और डायरेक्शन मेरा है।
जी। जी। अरे वाह! जी।
और विषय का जो आपका प्रश्न था, असल आप ये जानना चाह रही थी, तो आप अगर इन किताबों को पढ़ेंगे, इनकी कहानी की चर्चा करेंगे, तो कहीं ना कहीं जो मन की गहराइयों की जो बात है, अंतरंग की जो बात है, जो मतलब मनोविज्ञान की जो बात है, वो बात मैं कहने की कोशिश करता हूँ मैडम कि जहाँ से जो है कोई बात और मैं रिज़ल्ट नहीं देता, अपने निष्कर्ष नहीं निकालता मैं अपनी कविताओं में भी और अपनी कहानियों में भी, ऑडियंस पे छोड़ देता हूँ मैं, पॉइंट पे लाके।
जी। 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 ये बहुत ही अच्छी बात है यार।
जी।
मतलब पोएट का भी ये काम होता है कि वो हमें कंक्लूजन ना दे, बस उसे इतना खुला छोड़ दे कि आप अपने ही थॉट प्रोसेस को या अपने अंतर्मन में जो आपकी वेदनाएं चल रही हैं, जैसा आपने ये बताया कि गम हमें एक मौका देता है कि हम सोचें, हम समझें, हम अपने आप से जुड़ें, अपने आप के अंदर एक ठहराव लेकर आए कि हम अपने ही विचारों के साथ सोचें और उस चीज़ से उभरें।
उभरे।
ये एज अ कवि आप हमें मौका दे रहे हैं अपने ही विचारों के साथ जुड़ने का और सोचने का। ये बहुत ही एक खूबसूरत आप में एक टैलेंट है।
धन्यवाद जी, धन्यवाद मैम जी।
<laughs> जी।
जी।
तो अम, आपकी किताबों के बारे में बताइए, आप जो लिखते हैं।
जी जी। आ, जैसा आपने कहा था कि जो है मेरी अब तक तीन किताबें प्रकाशित हुई हैं और एक हिंदी में और दो उर्दू में, और हिंदी की अगली किताब भी मेरी बहुत जल्द आएगी।
जी। अच्छा।
वो कहानियों का संकलन है, आ, मौसम उसका शीर्षक है।
अरे वाह! जी। जी।
आ, उसमें एक दस कहानियाँ हैं जो प्रकाशन के मरहले में हैं।
अच्छा। जी।
और ये जो किताबें हैं इसमें गीले पत्ते नाम की मेरा पहला संकलन है और उसमें पूरे कविताएं हैं और कुछ गज़लें भी हैं, और इसको हाँ हमारी हिंदी एकेडमी ने जो है कुछ आर्थिक रूप से सहायता देकर प्रकाशित किया है।
ओके। जी। अरे वाह!
और ये जो है आपको सरकारी सतह पे जो है लाइब्रेरीज़ वगैरह में मिल जाएगी।
जी।
मेरी पूरी कविताओं का निचोड़ है गीले पत्ते।
जी।
और दूसरी किताब जो है वो नाटकों का या ड्रामों का जो है कलेक्शन है मैम, वो रुसवाइयाँ उसका टाइटल है और रुसवाई नाम का भी उसमें एक नाटक है और इसको जो है उर्दू एकेडमी ने जो है अपना माली ताउन देकर या सपोर्ट करके जो है छापा है।
अरे वाह! अच्छा। वेरी।
नाइस।
तबात की है इसकी।
जी।
और तीसरी किताब है मेरी कैक्टस, इसमें मेरी या कैक्टस उसका शीर्षक है और उसमें जो है उर्दू की मेरी नज़में हैं पूरी, मैंने पूरी नज़में जो है जमा की हैं।
कैक्टस। अच्छा। अच्छा। जी।
आप देख सकते हैं कि एहसास वही है, फीलिंग वही है, भाषा अलग-अलग है, लिपि अलग-अलग है खाली।
जी।
हालांकि अगर आप मेरी हिंदी कविताएं पढ़ेंगे या सुनेंगे, देखेंगे और आप मेरी उर्दू की नज़में देखेंगे तो पाएंगे कि जो है जो पर्दे के पीछे आदमी है, जो दस्तक दे रहा, जो हमको जगाने का काम कर रहा, जो सोचने पे मजबूर कर दे रहा, वो है तो एक आदमी, लेकिन शायद वो लिबास बदल के जो है हमारे पास आ रहा कि उसकी बात पहुंच जाए।
जी। जी। <laughs> बिल्कुल। जी।
और मैं मानता भी हूँ मैडम कि मैं अफसोस भी करता हूँ अपने जीवन में कि कितनी भाषाएं हैं, कितने लोग हैं, कितनी जगहें हैं, हम अपने छोटे से जीवन में ना उन तक पहुँच पाते हैं, ना मिल पाते हैं, ना जान पाते हैं, और वैसे ही फिर हम जो है ख़त्म हो जाते हैं, जन्म ले गए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो भाषा की कंगाली मेरी नज़र में बहुत बड़ी बात है। तो इसीलिए भाषा में आदमी को जो है समृद्ध होना चाहिए, सक्षम होना चाहिए।
जी। जी। इसी बात पे हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन चल रहा है Dr. Raoofuddn Shaker जी के साथ। आप बात कर रहे थे अपनी तीन किताबों के बारे में, गीले पत्ते, कैक्टस और आपकी जो प्लेस का कलेक्शन है रुसवाइयाँ, तो बहुत ही डिफरेंट और एकदम अलग से इनके नाम है।
जी। रुसवाइयाँ, रुसवाइयाँ।
इनके पीछे की हमें कहानी बताइए कि कैसे आपने ये नाम रखा।
जी।
कैक्टस तो बहुत ही अलग है, और अगर आप अपनी किताब से हमें कुछ गज़ल, कुछ दोहे या कुछ कविता अगर पढ़ के सुनाएं तो पहले हमें इसके पीछे की कहानी बताइए।
जी। जी, जी। जी, जी। नहीं, एक्चुअली क्या था, गीले पत्ते मेरी एक ऐसी कविता थी जो शायद अ, मन के करीब भी थी और उसमें फिर वही रात का और वही गम का और वही सब कुछ जो है गम से उभरने का सिलसिला था। तो वो कविता थी, मन के करीब थी, तो लगा कि जो है अ, क्योंकि फिर नेचर की भी बात आ जाती है उसमें, अ, पत्ते जब आप करते हैं तो प्रकृति के बिना तो शायद हम कुछ भी नहीं हैं।
जी। जी।
तो मैंने जो है फिर कैक्टस भी एक तरह से वो भी एक पौधा है, तो कहीं ना कहीं जो है इंसान की प्रकृति और जो ऊपर वाले की प्रकृति है वो कनेक्ट होती है।
बिल्कुल।
तो मैंने ऐसे टाइटल्स रखने की कोशिश की है जो जो है हमको जो है ऊपर वाले के नेचर से, हमारे नेचर से कनेक्ट करे।
जी।
और फिर मुझे लगता था कि ये कविता शायद मेरी बहुत बेहतर है और आपने कैक्टस का जिक्र किया तो उसमें एक बड़ी ही मनोवैज्ञानिक पोएम भी है वो कैक्टस।
अच्छा।
तो वो मुझे लगा कि जो है ये बात शायद लोग जानना चाहेंगे कि भाई ये कुछ साइंस की बात तो है नहीं, ये पोएट्री है तो इसमें कैक्टस क्या कर रहा है, तो ज़रूर इसको पढ़ेंगे, ऐसा सोच के मैंने जो है उसका नाम दिया।
<laughs> जी।
और व्यक्तिगत रूप से मुझे वो पौधा अट्रैक्ट भी करता है मैडम।
अच्छा।
जब जो है आप अपने ड्राइंग रूम में रखिए या अपने जो है आंगन में रखिए। उसकी एक ख़ास मतलब एक अट्रैक्शन होता है कैक्टस का, क्योंकि सारे जो है कांटे होते हैं और वो हालांकि लोग फूल की तरफ आकर्षित होते हैं।
जी।
मैं समझता हूँ कि जो है कांटा वो चीज़ है जो फूलों को जो है सुरक्षित करता है।
जी। <laughs>
नाम से ही खलिश है वरना, शेर है एक, नाम से ही खलिश है वरना मैं वो कांटा हूँ जिसकी हिफाजत में फूल है।
वाह।
तो फूलों की सुरक्षा कांटा ही करता है। तो कैक्टस भी जो है हमारे जीवन में जो है कहीं ना कहीं जो है अंदर से जो है हमको निखारते बाहर देते हैं, इसलिए मैंने वैसा टाइटल रखा।
जी। जी।
जी।
कैक्टस की एक खास बात ये भी है कि पानी जहाँ पे कम होता है तो उसमें ये एबिलिटी होती है कि जितना भी पानी उसे मिले उतने में ही वो अ, संतुष्ट हो जाता है और उतने में ही वो ग्रो करने की कोशिश करता है।
जी। अरे वाह! जी।
ये I think हमारे लिए भी एक बहुत ही खूबसूरत लेसन है जो I think अपनी अ, कविता के थ्रू श्रोताओं तक पहुंचाना चाहते हैं। कुछ एक कविता हमें पढ़कर सुनाइए, आपकी फेवरेट या फिर आपकी
जी, जी। जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। ये तो फ़रमाइश मुझसे होती भी है कि जो है अम, शायरी कीजिए और कविता पढ़िए, जो भी महफ़िलों में हम जाते हैं, तो बड़ी अच्छी बात है क्योंकि जागने की भी जगाने की भी आदत हो जाए, जागने की भी जगाने की भी आदत हो जाए, काश तुझको किसी शायर से मोहब्बत हो जाए।
जी। जी।
तो ये जो है सारे मोहब्बत का सिलसिला है, प्रेम की बात है।
वाओ! <laughs>
तो मैं गीले पत्ते में से आपको कुछ कविताएं सुना देता हूँ।
बिल्कुल।
और इसमें कविता है ब- अनुभव।
अच्छा।
अ, भीतर ही भीतर, भीतर ही भीतर जब कोई सूक्ष्म कण टूट जाता है, भीतर ही भीतर जब कोई सूक्ष्म कण टूट जाता है तो उग आती है आंखों में एक हल्की सी मुस्कान।
अच्छा।
और जब अनायास ही बहुत से खोए हुए रास्ते मिल जाते हैं तो फैल जाती है आंखों में हल्की सी एक उदासी।
अच्छा।
न जाने कौन सा अनुभव है, ये कैसी अनुभूति है कि जहां कोई भी कही अनकही बात सशक्त नहीं है। न जाने कौन सा अनुभव है, ये कैसी अनुभूति है जहां कोई भी कही अनकही बात सशक्त नहीं है और मिजाज के इस बहरूपीय शरीर में ज़रा भी परंपरा का रक्त नहीं है।
वाह!
आईनों से साफ उसका टॉपिक है। हम वो नहीं हैं जो अक्सर किसी आप, किसी तुम या किसी तू के साथ होते हैं।
अच्छा।
हम वो नहीं हैं जो अक्सर किसी आप, किसी तुम या किसी तू के साथ होते हैं, बल्कि हम तो वो हैं जो सिर्फ जितने अपने मैं के साथ होते हैं।
वाह!
बल्कि हम तो वो हैं जो सिर्फ जितने अपने मैं के साथ होते हैं। तो क्यों ना आज इस परिचय के बाद हम स्वयं को अपने मैं के इन साफ आईनों में ज़रा देख लें।
हम स्वयं को अपने मैं के इन साफ आईनों में ज़रा देख लें और नाप लें स्वयं अपने आप को, और नाप लें स्वयं अपने आप को, क्योंकि इन आईनों जैसा साफ और कोई यहाँ नहीं है, क्योंकि इन आईनों जैसा साफ और कोई यहाँ नहीं है, बल्कि कहीं नहीं है।
वाह, वाह, वेरी नाइस।
ये आपको अंदर से जो है आपको झिझोड़ देती है कि जो है आपका व्यक्तित्व क्या है, आपका व्यक्तित्व क्या है।
हाँ, बिल्कुल सोचने पे मजबूर मजबूर कर देती है। हाँ
जिस कविता की बात मैं कर रहा था जो काफ़ी प्रसिद्ध भी हुई और कवि सम्मेलनों में जो है इसका डिमांड भी रहा, इसके चार चार पांच बंद है।
जी। जी।
इसको जो है मतलब मैंने उसके रूल्स फॉलो करते हुए जो है बंद में लिखे हैं।
अच्छा।
आप क्योंकि ख़ुद एक महिला हैं तो आप ज़रूर इससे जुड़ पाएंगी।
जी। बिल्कुल।
शाम सवेरे सुबह शाम, शाम सवेरे सुबह शाम, न जाने कितने किनारों में बहते हो, प्रियतम तुम क्यों उदास रहते हो।
ओके। ओह,
पहला बंद। याद है तुमको अपनी बस्ती की वो वीरान गली, न जाने अपनी कितनी शामें रातें बन बन के ढली, नैन काजल मौन अधर और मेरे जूड़े की कली।
वाह।
याद है तुमको अपनी बस्ती की वो वीरान गली, न जाने अपनी कितनी शामें रातें बन बन के ढली, नैन काजल मौन अधर और मेरे जूड़े की कली। दूर रहकर इन सबसे क्यों इतने दुख सहते हो, प्रियतम तुम क्यों उदास रहते हो।
<laughs> सो ट्रू।
बारिश जाड़े या गर्मी हर मौसम में साथ रहे, बारिश जाड़े या गर्मी हर मौसम में साथ रहे, मौन द्वारा किया स्पर्श और नैन अपने हाथ रहे, तेरे कारण बनकर चांद छत पर सारी रात रहे।
उफ, वाह,
तुम कैसे बिना अतीत वर्तमान में जीते हो, प्रियतम तुम क्यों उदास रहते हो।
ब्यूटीफुल।
चेहरे पर चिंताएं हर पल बहती रहती हैं, चेहरे पर चिंताएं हर पल बहती रहती हैं, इनको भी शिकायत है टप टप गिरती कहती हैं, बिना कोई संबंध पराए घर वो रहती हैं।
ओह,
एक छोटी उम्र को शताब्दी से जीते हो, प्रियतम तुम क्यों उदास रहते हो।
तुम क्यों उदास रहते हो?
देखिए, एक साधारण महिला, एक साधारण व्यक्ति जो काम कर जाता है वो बड़े से बड़ा दार्शनिक नहीं कर पाता।
जी। जी।
यही बात है इसमें कि उन्हें जीना सिखा रही है उसको, जो जीवन को इतना सीरियस ले रहा है।
<laughs>
अगला बंद है मैडम इसका, कौन भला दे सका है परिभाषा जीवन की, कौन भला दे सका है परिभाषा जीवन की, ये तो जैसे मदिरा मृग के आंगन की, केवल सुगंध सार्थक आवश्यकता क्या मधुबन की।
ओह,
संतुलन में जीना सीखो क्यों बाटों में बटते हो, प्रियतम तुम क्यों उदास रहते हो।
प्रियतम तुम क्यों उदास रहते हो? वेरी नाइस।
आखिरी बंद, इसका आखिरी बंद देखिएगा।
जी।
आओ तुमको सिखलाएं जीवन जीने का फन, आओ तुमको सिखलाएं जीवन जीने का फन, ये तो एक अंगूर इसमें खट्टा मीठापन। बदलो अब तो नाम कहा करो हृदय को मन, बदलो अब तो नाम कहा करो हृदय को मन, इस बहरे जीवन से जाने क्या क्या कहते हो, प्रियतम तुम क्यों उदास रहते हो।
वाह, ब्रिलियंट,
ये कविता जो है मेरे मन के भी बहुत करीब है और गीले पत्ते में भी प्रकाशित है।
ब्रिलियंट।
और आपने जो है फिर रुसवाइयों का भी जिक्र किया मैडम आपने, तो रुसवाइयों में तो नाटक है पूरे, लेकिन उन नाटकों की विशेषता ये है कि उसमें जो है संवाद जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट रहे हैं, डायलॉग्स।
जी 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 जी,
अब हम जो बात करें वो भी संवाद ही है और अपनी अभिव्यक्ति, अपने संप्रेषण का जो है एक माध्यम है।
बिल्कुल। आपके दोस्त आपको हार्ट स्पेशलिस्ट बुलाते हैं, इसके पीछे भी इसका कारण ये है कि आपकी जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट रही है, आपकी जो खासियत रही है, ये है आपके डायलॉग्स।
जी जी जी। जी।
आप दिल को जो छू जाने वाले, बहुत गहरे सोच में डालने वाले, दिल को एकदम झकझोरने वाले जो आप संवाद लिखते हैं, आप जो डायलॉग्स लिखते हैं, ये I think आपकी खासियत रही और आपके दोस्त इस वजह से आपको हार्ट स्पेशलिस्ट बुलाते हैं।
जी जी मैम जी।
तो एक तो डॉक्टर हो गया जो कार्डियोलॉजिस्ट, एक आप जैसे लोग जो दिल की जो इश्यूज़ को है उसको आ, सही में समझ के उसे भाषा में उतारते हैं, तो इसके बारे में हमें बताइए।
<laughs> जी जी। जी। जी हाँ जी। इसमें डायलॉग्स का क्या था मैडम, मैं इस पर ज़्यादा मेहनत भी करता हूँ क्योंकि बात साधारण रूप से कहने के बजाय अगर आप अभी मैं आपको रुसवाइयाँ के कुछ डायलॉग्स एक दो चार मैं आपको सुना देता हूँ इसमें से कि जो है इसमें जो मैंने बात कही है, जैसा कैरेक्टर्स इसमें एक पर्टिकुलर सिचुएशन में कहता है, तुम्हारे जतन बेकार है विनय, एक डायलॉग है, तुम्हारे जतन बेकार है विनय, मेरे लिए ज़िंदगी अब भी एक बासी ब्रेड है जिस पर उम्मीदों और समझौतों का मक्खन लगाना बेफैज़ है।
बिल्कुल। उफ,
और फिर जो है एक डायलॉग है कि जो है इसलिए वो वैसी नहीं थी, एक कैरेक्टर कह रहा है, इसलिए वो वैसी नहीं थी जैसा मैंने उसे अपनी आवाज़ का ऊन लेकर अपने जहन की सुई से उसकी शक्ल को बुना था। अपनी आवाज़ का ऊन लेकर उसके जहन को बुना था, उसकी शक्ल को बुना था, उसके जहन का ऊन लेकर।
ओह
और वो इतनी काली थी, वो कैरेक्टर था, ऐसे लगता था उसे देखकर जैसे कुदरत ने उसके चेहरे से एक चुटकी लेकर सारे आलम के लिए रात बनाई हो।
उफ, अमेजिंग।
और एक डायलॉग था कि जो है एक बड़ा ही मनोवैज्ञानिक जो है ऐसी स्थिति रहती, तो उसमें अपनी पत्नी जो है पति को समझाती है, देखो तुम नहीं मानोगे और कब तक खर्च करते रहोगे अपने बीते कल को, हम सिर्फ हमारे होते हैं,
अच्छा,
हम अपने को किसी और में उगा नहीं सकते। और देखो विजय, जिन दरवाज़ों पे पुश लिखे हुआ होता है ना, जिन दरवाज़ों पे पुश लिखा हुआ होता है, अगर उन दरवाज़ों को ज़िंदगी भर भी अपनी तरफ खींचोगे तो वो कभी नहीं खुलेंगे।
खुलेंगे। ओह my God, wow!
और फिर मैंने लिखा कि जो है उम्र जिस तरतीब में चलती है ऑर्डर में, कि भाई आप पंद्रह के हुए, फिर सोलह के हुए, फिर बीस के हुए, फिर पच्चीस के हुए, वो एक ऑर्डर है, तरतीब।
जी। जी।
उम्र जिस तरतीब में चलती है, ज़िंदगी उस तरतीब में नहीं चलती है। आपका जीवन उस ऑर्डर में नहीं चलता।
ट्रू।
और अक्सर हम वो जो सब ज़िंदगी से उगलवाना चाहते हैं वो निकल जाती है और हमें चुपचाप समझौता खा लेना पड़ता है। एक जगह था कि जो है ये समाज बड़ा रिवायती है, पारंपरिक, जो ना कानों से देखता है और ना आँखों से सुनता है।
Very nice. जी।
ये क्योंकि आप जब उसका मतलब देखेंगे कि जो है, और ये मेरे समर्पण में भी था डायलॉग कि क्या होगा, हाँ अगर तुम नहीं होगे, वो पैसे से कहता है, तो क्या होगा अगर तुम नहीं होगे तो हम पेट को काट लेंगे और पीठ से बांध लेंगे, मगर तुमको अपना खुदा नहीं कहेंगे। वो कैरेक्टर जो है कहता है।
वाह!
और वो कहता है कि जो है अक्सर ख्वाबों पे जो है, ख्वाबों के जो पेड़ होते हैं उसके उम्मीदों के फल नहीं आते।
अच्छा।
और पैसा उसमें कहता है कि जो है अक्सर लोग पैसे से मिलने के लिए अंधेरों से उजालों तक चल कर आते हैं और मुझ तक पहुंचने तक अपनी जवानी और बचपन दोनों खर्च कर बैठते हैं।
जी।
तो इस किस्म का जो है मैं डायलॉग जो है कहता हूँ। और एक कैरेक्टर कहता है, मैडम मुझे पसंद है ये क्योंकि आप महिला हैं, वो कहता है कि देखो अंजुम रानी, ये एक मुनफरिद तख्लीक है, मतलब डिफरेंट क्रिएशन है, writing is a different creation.
जी। जी।
और वो भी डॉक्टर फराज की, उसमें कैरेक्टर डॉक्टर फराज, समझी तुम्हारे चूल्हे पर चढ़ी हुई दाल नहीं है कि जब चाहा कुछ भी डाल दिया और वो पककर तैयार। इसके लिए तो सांसों के लिए जिगर से खून उधार लेना पड़ता है।
ओह वाओ!
आपने कैक्टस की बात भी मुझसे पूछी थी, तो मैं वो कैक्टस क्यों रखा उसके भी एक नज़्म है इसमें सुना देता हूँ।
जी। जी।
उससे पहले और एक छोटी सी नज़्म है जो मेरे मन के करीब है और शायद आपको पसंद भी आए, कि मैं कभी यूं ही मैं कभी यूं ही अक्सर सोचता हूँ कि वो जो होने से पहले होता है वो क्यों होता है।
जी। अच्छा।
वो जो होने से पहले होता है वो क्यों होता है।
<laughs>
अब यहाँ से देखिए आप कविता अपना सफ़र शुरू करिए, नज़्म।
क्यों होता है?
वो जो पाने और खोने के बीच का मोजज़ा है, मोजज़ा इज़ मिराकल, चमत्कार।
ओके।
वो जो पाने और खोने के बीच का मोजज़ा है, और वो जो मिलने और बिछड़ने के बीच का फासला है, और वो जो जुड़ने और टूटने के बीच का मरहला है।
वाह!
वो जो पाने और खोने के बीच का मोजज़ा है, वो जो मिलने और बिछड़ने के बीच का फासला है, और वो जो जुड़ने और टूटने के बीच का मरहला है, क्या है कोई बीज या कोई साया है, या फिर इन आती और जाती सांसों का सिलसिला है। सारे अधूरे सवाल उलझ गए हैं अपने ही जवाबों से, सारे अधूरे सवाल उलझ गए हैं अपने ही जवाबों से।
अपने ही जवाब।
न जाने कैसी तलाश है, ये कैसा तजस्सुस है। तजस्सुस इस खोज कि जो है किस खोज में जो है निकले।
सच या वेरी नाइस।
ये मेरी नज़म जो है सोचने पे जो है आपको कर दी है। अब मैं सुनाना चाहूँगा आपकी फरमाइश पर कैक्टस नज़म।
वाह! कैक्टस। <laughs>
देखिएगा भाषा, क्योंकि मैं थोड़ा सा अनुवाद भी कर दूंगा, क्योंकि जब आप समझ जाएंगे तो उसका लुत्फ़ जो है अलग ही आएगा।
जी। बिल्कुल।
अज़ियतें सिर्फ वो नहीं होती जो औरों की मारिफ़त हम तक आए, यानी पीड़ाएं, पीड़ाएं सिर्फ वो नहीं हैं जो औरों के माध्यम से हम तक आए, हम वो बात कर रहे हैं।
ओके। ओके।
अज़ियतें सिर्फ वो नहीं होती जो औरों की मारिफ़त हम तक पहुँचे, बल्कि अक्सर अपने कर्ब और अपनी अज़ियत का सबब, अपने दुख और अपनी पीड़ा का जो कारण है, बल्कि अक्सर अपने कर्ब और अपनी अज़ियत का सबब तो ख़ुद अपना मैं ही होता है।
जी। वाह! Very nice.
दूसरा जो दिया वो नहीं, अपना मैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लोग बाआसानी करते हैं नक्काशी, क्रेविंग, लोग बाआसानी करते हैं नक्काशी रिश्तों की दीवार पर तनकीद के टेढ़े मेढ़े फूलों की।
हम्म। वाह!
तनकीद इज़ निंदा।
हम्म।
रिश्तों की दीवार पर तनकीद के टेढ़े मेढ़े फूलों की आ, पर भूल जाते हैं, पर भूल जाते हैं कि ये बज़ाहिर साफ और शफ्फाफ दिखने वाला उनके वजूद का ड्राइंग रूम, उनका जो व्यक्तित्व का जो ड्राइंग रूम है वो, पर भूल जाते हैं कि बज़ाहिर साफ और शफ्फाफ दिखने वाला उनके वजूद का ड्राइंग रूम सजाए हुए है अपने अंदर न जाने कितने ही अना के कैक्टस।
वाह!
अना इज़ अहम, ईगो।
ईगो।
तो उनके वजूद के ड्राइंग रूम में सारे ईगो के कैक्टस है। वही तो कारण है कि आपके रिश्ते बिखर रहे हैं, आपका संबंध टूट रहा है।
वाह! और हम दूसरों पे ब्लेम कर रहे हैं। I think आपकी पोएम का सारांश ये है, अ, मुझे मुझे मौका दीजिए कि मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग बताऊं कि अ, हम जो दूसरों को ब्लेम करते हैं हमारी तकलीफ़ के लिए, हमारी दुख के लिए, उस बट एक्चुअली उसका असली कारण हम खुद हैं।
जी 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 बिल्कुल। स्वयं अपना मैं होता है।
हमारे अंदर का जो अहम है अ, वो हम इग्नोर करके दूसरे रिश्तों में जो आपने बोला था ना क्रिटिसिज्म की जो कार्विंग करते हैं, वही हम।
जी जी कुछ है। जी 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 बिल्कुल।
ये ब्रिलियंट है सर, ये तो
Thank you ma'am, thank you. तो इस तरह का लेखन <laughs> जी।
सही में कैक्टस का जो आपने उसमें बहुत खूबसूरती से जो प्रयोग किया है, it is Unbelievable.
ji.
आपकी कविताएं सुनकर, आपके इतने खूबसूरत विचारों को सुनकर मैं वापस आना चाहूँगी आपके जो फेवरेट हैं, आपके जो आदर्श हैं, आपके जो आइडल हैं गुलजार साहब, उनकी आप मुझे काफ़ी तस्वीरें बता रहे थे, उनसे जुड़ी आप मुझे काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग कहानियाँ भी बता रहे थे।
जी। जी।
मैं चाहती हूँ कि आप वो जो आपकी एक्सपीरियंस है वो हमारी ऑडियंस के साथ भी शेयर करिए, क्योंकि it shows कि उस व्यक्ति से मिलने का, उनके विचारों के साथ आपका जुड़ने का, आपकी जो सार्थक कोशिश रही है वो एक इंस्पिरेशन है। मतलब बहुत लोग, काफ़ी लोगों को अपना आदर्श मानते हैं, अपना आइडल मानते हैं, बट शायद कोशिश नहीं करते वहाँ तक पहुँचने की। आपने अपनी उस जर्नी को, अपनी इस कोशिश को कंटिन्यू करके गुलजार साहब तक आप पहुँचे, किस तरह पहुँचे, आपकी इस इस जर्नी और एक्सपीरियंस के बारे में बताइए।
जी। जी, जी। शुरुआत तो साधारण रूप से ही हुई कि हम जो है कोशिश करें, एड्रेस मिला, हम जो है शुरू-शुरू में पत्र लिखा करते थे।
जी।
और मैं आपको बताऊं एटीन्थ जो है अगस्त उनका जन्मदिन हुआ करता है, तो मैं गिफ्ट भेजा करता था एवरी ईयर।
अच्छा। अच्छा।
और इससे रिलेटेड एक बहुत अच्छी बात भी है, उनके पत्र भी मेरे पास लिखे हुए हैं जो उन्होंने अपने हाथ से लिख के मुझे भेजे।
How sweet. <laughs> हाँ। गुलजार साहब ने आपको पत्र लिखे, ब्रिलियंट।
जी जी, गुलजार साहब ने बहुत सारे पत्र लिखे, उनकी किताबें मुझ तक पहुँचती रही हैं हर बार जब कभी उनकी किताब आती है।
अच्छा।
तो एक बड़ा अच्छी बात उसमें रही है और मेरे दिल के करीब भी है कि एक ऐसी समय था जब मैं एक गिफ्ट के बारे में सोच रहा था कि क्या गिफ्ट उनको दूं, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि जो है भाई हमने कलम भी दे दिया, किताब भी दे दी, हमने ये भी बोल दिया, ऐसी भी बात हो गई, क्या दे।
जी। जी।
तो अचानक एक ख़्याल आया जहन में कि चलो भाई अब ऐसा कुछ करते हैं।
जी।
तो उस ज़माने में हमने कैसेट वगैरह रिकॉर्ड की थी, पूरी मेरी शायरी थी, उनके गाने थे, ऐसा एक बनाई थी।
जी। अरे वाह!
तो जब मैंने उन्हें ये बात बताई कि जो है सर मैं ऐसा सोच रहा था, और अचानक जब भी जो है ख़्याल मेरे जहन में आकर गिरा, यूँ जैसे एक जैसा कि गली में जो है पड़ोसी का बच्चा को खेल रहा हो और उसकी गेंद आपके आंगन में आके गिरती हो, बिल्कुल एक ख़्याल ऐसे ही मेरे जहन में गिरा।
हम्म।
और आप विश्वास कीजिएगा कि जो है गुलजार साहब को ये इश्तियारा जिसे कहते हैं इतना पसंद आया कि उन्होंने अपने ख़त में लिखा कि शाकिर अगर तुमको एतराज़ ना हो तो ये जो पड़ोसी के गेंद वाली बात है कि जो है वो मैं अपने किसी गीत में, अपनी किसी नज़्म में जो है इस्तेमाल करना चाहूँगा अपनी गज़ल में।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। वाओ!
तो ये मेरे लिए बड़ा ही कॉम्प्लीमेंट था कि जो जी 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 जी।
कितनी बड़ी ऑनर की बात है, बिल्कुल। व-
तो ऐसी बहुत सारी घटनाएं जीवन में होती रही हैं और फिर आप जैसे सराहने वाले लोग, बुलाने वाले लोग, बात करने वाले लोग प्रेरणा देते रहे हैं।
<laughs> जी। जी।
तो आशा है कि जो है सृजन रहेगा। जी।
बिल्कुल, बिल्कुल। आपसे आज बात करके, आपसे आप जो हमारे स्टूडियो में आज आए, आज आपने इतनी सारी खूबसूरत हमें कविताएं सुनाई, इतनी मन को झकझोरने वाली, अपने आप अपने आप से जुड़ने वाली आपने जो बातें अभी हमें सुनाई हैं, ये सुन के बहुत ही मज़ा आया। अनफॉर्चुनेटली समय की जो कमी के कारण हमें प्रोग्राम तो आज समाप्त करना पड़ रहा है, बट ऐसी बहुत सारी अनकही बातें रह गई हैं शायद हमारे बीच। uh, मैं को दुआ करूँगी, कोशिश करूँगी कि दूरदर्शन में आकर uh, हमारी ऑडियंस के साथ बात करने का आपको फिर एक uh, मौका ज़रूर मिले। आपकी नई किताब मौसम के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद।
आपकी नई फिल्म भी अगर आप जो लिख रहे हैं, अगर कोई आने वाली है फीचर फिल्म की जैसे आप बात कर रहे थे, तो इंशाल्लाह वो भी बहुत जल्दी आए।
जी। <laughs> नहीं, यूट्यूब के लिए हमने एक सबब नाम से जो है स्क्रिप्ट तैयार की है मैडम।
okay।
वो भी बड़ा ही जो है साइकोलॉजिकल टॉपिक है।
अच्छा।
बाप, बेटा और माँ तीनों के बीच जो साइकोलॉजिकल द्वंद्व चलता है, कॉन्फ्लिक्ट जो होता है विचारों का, एक तो जनरेशन गैप होता है और बाप अपनी तरफ से देखता है, बेटा अपनी तरफ से देखता है, फिर बीच में माँ होती है जो दोनों को संभालती है।
हम्म। जी। जी। जी।
तो ये एक साइकोलॉजिकल टॉपिक लेके मैं चला हूँ, स्क्रिप्ट रेडी है।
<laughs> जी।
आप दुआ करिए कि जो वो फाइनेंसर रेडी होते ही जो है हम उसको फिर प्रोड्यूस करके यूट्यूब पे डालें।
जी। बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम दुआ करते हैं कि आपकी किताबें इसी तरह से लोग सराहें, आपको प्यार दें और आप इस तरह से कई और कविताओं का, गज़लों का, नज़मों का आप सृजन करते रहें, हमें इसी तरह से एंटरटेन करते रहें, अपने विचारों को इसी खूबसूरती के साथ आप व्यक्त करते रहें।
जी।
दूरदर्शन में अगली बार ज़रूर आइएगा।
जी मैडम।
<laughs> आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे साथ जुड़े दूरदर्शन के स्टूडियो में।
जी।
आज हमारे साथ आप अपने विचारों को आपने व्यक्त किया और हमें बहुत ही एंटरटेन किया अपनी कविताओं के साथ। इसी बात पे आज हम विदा लेते हैं हिंदी प्रोग्राम Chameli की इस नई प्रस्तुति में। मैं आपकी होस्ट पूनम गुलेचा आप सबको कहती हूँ थैंक यू।